फिल्म brahmastra के trailer रिलीज होते ही लोगों ने इस फिल्म के trailer में बड़ी गलती पकड़ी, जिस, जिसमें ranbir kapoor को मंदिर में घंटी बजाते हुए चप्पल पहन के देखा जा सकता है। लोगों ने कहा कि ये तो उर्दू वुड है, ये हिंदू रिलीजन के खिलाफ है। इसी बीच अब फिल्म के डायरेक्टर अयान मुखर्जी को सामने आना पड़ा है और क्लैरिफिकेशन देना पड़ा है। अयान मुखर्जी ने अपनी बात कहते हुए कहा कि हमारा परिवार सालों से पूजा अर्चना करता है और देवी के पंडाल सजाता है। ranbir kapoor को trailer में जहां पर चप्पल पहने हुए दिखाया गया है, दौड़कर जाते हुए दिखाया गया है, वो मंदिर पर या देवी के स्टेज पर नहीं बल्कि पंडाल पर जाते नजर आए हैं। उन्होंने कहा कि आमतौर पर जब भी देवी का पंडाल सजता है तो पंडाल में चप्पल लेकर जा सकते हैं, लेकिन जहां देवी का स्टेज है वहां पर चप्पल ले जाना अलाउड नहीं है। यही कारण है कि जो सीन trailer में दिखाया गया है उस सीन में ranbir kapoor मंदिर में नहीं जा रहे हैं, देवी के स्टेज पर नहीं जा रहे हैं, वो पंडाल में जा रहे हैं और इसीलिए उन्होंने चप्पल पहने हैं। इस तरह से उन्होंने अपनी इस बात को जस्टिफाई किया है। आपको बता दें कि इस सीन को देखकर सोशल मीडिया पर लोगों में गुस्सा उठा और लोगों ने कहा कि बॉलीवुड ने एक बार फिर से हिंदू रिलीजन का मजाक बनाया है और इस film को बॉयकॉट करना चाहिए। ये तक कह दिया लोगों ने कि 10 साल की रिसर्च, 6 साल की मेकिंग, इतना महंगा वीएफएक्स और करोड़ों के बजट के बावजूद क्या अयान मुखर्जी को अपनी film में इतनी छोटी सी गलती तक नहीं दिखी? किस तरह की रिसर्च की है उन्होंने इस film में, जिसके क्लैरिफिकेशन पर फाइनली अयान मुखर्जी ने चुप्पी तोड़ी है। अयान मुखर्जी ने कहा है कि लोगों को किस सीन से नाराज़गी हुई है और इस सीन की इसीलिए उन्होंने क्लैरिटी दी है ताकि लोग इस film से नफरत ना करें। इस film में हिंदू रिलीजन को लेकर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, हिंदू रिलीजन के आसपास ही इस film को बनाया गया है।